हलो एब्रीबन कैसे हैं आप सब आज बनाने जारी हूँ एक और नई डिजाइन का डॉर्मेट इस डॉर्मेट में मैंने मचली की डिजाइन डाली हुई है और देखिए यहां पे मैंने ब्लेक कलर से बनाया है और प्लैन यहां पे बनाया है यहां पे लाइनिंग बनाई है फ चलिए इसको इस्टार्ट करते हैं, ये देखे सबसे पहले मैं यहां पे फंदे डालूँगी, तो यहां पे मैं तीन फंदे डालूँगी, इसको मैं तीन फंदों से स्टार्ट करूँगी, ये देखे, ऐसे, एक, दो, और देखे, ये तीन, यहां पे मैंने तीन फंदे ले ल यहां से हम पलट लेंगे आप देखिए यहां पे हम एक फंदा उल्टा बुनेंगे और देखिए जिस सेंटर वाला फंदा है इस पे हम फंदे बढ़ाएंगे एक फंदे से तीन फंदे तो एक बार हम इसको उल्टा बुनेंगे ऐसे और बूल को हम यहां से एक बार सीधा उस इसी फंदे को हम उल्टा बूनेंगे तो देखे तीन फंदे हो गए इस फंददे को हम उल्टा बूनेंगे पलट लेंगे उल्टे तरफ से हम सारे फंदें उल्टे बनेंगे, ये देखे, ऐसे, ऐसे, बना लिया, अब हम फिर से पालट लेंगे, आप देखिये यहाँ से, पहले मैंने एक बना, आप देखे, अब हम दो बनेंगे, तीसरे बाले फंदे, जो सेंट्र का फंदर आएगा, इसी भे हमेइसा फंदे बढ़ेंगे, तो एक बार हम ऐसे बनेंगे से उल्टा बूल को यहां से ऐसे करेंगे एक बार सीधा बापस बूल को यहां से इधर करेंगे एक बार उल्टा यह देखें और इन दो फंदों को हम इधर से उल्टा बना लेंगे ऐसे आप यहां से हम ऐसे बनेंगे उल्टी रो में कुछ निकनना उल्टी रो में स confronting बनाते हुए जाना है यह देखे आप देखे यहां से एक दो तीन तीन फंडी बनेगे और देखे यह सेंटर वाला फंडा आगया तो इसको हम एक वार उल्टा बनेंगे बुल को ऐसे करेंगे एक बार सीधा वापस बुल को यहां से ऐसे किया एक बार फिर से उल्टा एक फंदे से तीन फंदे हो गए इधर के तीन फंदे हम उल्टा बना लेंगे उल्टी रो पूरा उल्टा बुनेंगे आप देखिए इसी तरीके से हम यहाँ पे 21 फंदे तक बनाएंगे उसके बाद हम दिखाएंगे आप बड़ा बनाएं तो यहाँ पे आप ज़्यादा फंदे कर लें यह देखिए यहाँ पे मैंने 21 फंदों तक बना लिया है आपको इसी तरीके से बनाना है एक, दो, तीन, चार, पाथ, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चवदे, पंदरे, सोले, सतरे, अठारे, उन्निस, बीस, एक्किस आप यहाँ पे 31, 51 इस तरह के फंद लेंगे, और देखिए, यह यलो कलर, एड़ कर लेंगे, इस बूल को, ब्लैक को मैंने यही छोड़ दिया, अभी, यह देखिए, हम यहाँ से, उल्टा बुनते हुए जाएंगे, ऐसे, यहाँ पे आप नोट भी लगा सकते हैं, इस धागे की, हम इसी में, ऐसे ही इसको पूरी रो, उल्टा बना लेंगे, यह देखिए, इसको हम कम्प्लीट कर लेते हैं, आप देखिए, मैं सीधी रोपे आ गई हूँ, तो सीधी रोपे हम जैसे अभी बुन रहे हैं, बैसे ही बुनेंगे इसको, यह देखिए, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यह देखिए, अब इस पे हम फंदा बढ़ा देंगे, एक बार इसको ऐसे बुन लेंगे, यहां से बूल को ऐसे किया, सीधा बुनेंगे, बापस ऐसे किया, उल्टा बुन लेंगे, यह देखिए, तो यहां पे मैंने फिर से फंदे बढ़ा अब देखिए, हम इसी तरीके से यहां पे आठ रो बनाएंगे, तो आठ फंदे इधर बढ़ेंगे, आठ फंदे इधर बढ़ेंगे, तो मैं बढ़ा लेती हूं, फिर मैं आपको दिखाती हूं, यह देखिए, यहां पे मैंने आठ रो बना ली हैं, यह देखिए, एक, दो 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो 8 फंदे इधर बढ़े 8 इधर बढ़ गए 16 फंदे टोटल ये बढ़ चुके हैं 21 फंदे अमारे पास पहले थे अब टोटल मेरे पास 37 फंदे हैं तो अब हम यहां से कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे और ये बलेक कलर की बूल लगा लेंगे यहां से ऐसे ये देखे उल्टे तरफ से मैंने ये बलेक कलर की बूल एड़ कर ली अब हम यहां से पूरी रो उल्टा बुन देंगे ये देखे इस तरह से मैंने पूरी रो उल्टे तरफ से बना ली है आप देखिए हम दोनों तरफ से फंदे गटाएंगे तो यहाँ पे मैंने ऐसे दो काएक कर दिया उसके बाद हम पूरी रो उल्टा बुनेंगे आप सेंटर में कोई फंदा नहीं बढ़ाना है ऐसे ही हम इसे बनाते हुए जाएंगे यह देखिए यह देखिए यहाँ पे मैंने कोई खंदा नहीं बढ़ाया अब हम इसे ऐसे ही बनेंगे दोनों साइड़ी के खंदा घटाएंगे लाश्ट तक इसको बना लेंगे लाश्ट में दो का एक इधर भी कर देंगे यह देखिए यहाँ पे ऐसे दो का एक कर दिया अब देखिए एक खंदा मेंने इधर घटाया एक इधर घटाया अब उल्टी रो में हम इसमें कलर चेंज करेंगे तो यहाँ से देखिए मैंने यलो कलर लगा लिया और पूरी रो हम उल्टा बनाते हुए जाएंगे ऐसे उल्टी रो में कोई फंदा नहीं गटाना है सीधी रो में दोनों तरफ से एक एक फंदा गटाना है तो हम यह बना लेते हैं यह देखिए उल्टी तरफ से मैंने यह रो बना ली है अब हम फिर से यहाँ पे दो का एक कर देंगे ऐसे यह कर दिया उसके बाद हम इसे उल्टा बनाते हुए जाएंगे लाश्ट तक लाश्ट में फिर से हम दो का एक करेंगे और हम उल्टे तरफ से फिर से ब्लेक कलर लगाएंगे दो-दो रो बनाते हुए हम यहाँ पे लाश्ट ग्यारा फंदे तक हम इसे बुनेंगे तो हम इसी तरह से बना लेते हैं फिर मैं आगे का आपको दिखाती हूँ ये देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे 11 फंदों तक फंदे घटा लिये और देखिए यहाँ पे 1, 2, 3, 4 4 रो में मैंने सिर्फ सीधे तरफ से फंदे घटाए हैं इसके बाद हमने दोनों तरफ से फंदे घटाए हैं जब सीधी रोपे आए हैं तो इधर से घटा दिया फिर उल्टी रोपे गए तो दोनों तरफ से मतलब फंदे घटाते हुए गई हूँ एक इधर से और एक इधर से फिर इधर पलट लिया तो इधर से भी तीन चार पांच ये देखिए पांच फंदे मैंने इधर करें पांच इधर कर लिए एक फंदा पर फंदा मैं बढ़ाऊंगी अब मैं इसकी टेल बनाऊंगी तो देखिए इसको हमने जैसे मैंने यहाँ पे बनाया है इसी तरीके से एक वार ऐसे बुना और एक वार ऐसे सीधा बापस बूल अपने तरफ एक वार उल्टा आप जितना बड़ा बना रहे हैं ये डोर्मेट इसी हिसाब से बनेगा जितना बड़ा भी आप बनाएंगे यहां से अब हम उल्टा बना लेंगे ऐसे ये देखिए इस तरह से फलट लिया इसको आप देखिए हम इस बूल को इसी में अंदर के साइड कर देंगे ताकि यहां से फिंसिंग आ जाए ऐसे पूरी रो उल्टा बनाएंगे यह देखिए यहां से उल्टी रो कंप्लीट हो गई पलट लिया मैंने अब देखिए यहां से एक दो तीन चार पाँच और देखिए छे अब मैंने छे फंदे बने बढ़ा हुआ फंदा मैंने इदर कर लिया एक इदर कर लेंगे इस वाली फंदे पर हम फिर से फंदा बढ़ाएंगे एक बर उल्टा बना बूल को ऐसे किया एक बर सीधा और एक बर बापस बूल को इदर किया एक फंदे से तीन फंदे और इदर के फंदे उल्टे आप देखिए इसी तरह से मैं यहाँ पर फंदे बढ़ा लेती हूँ फिर मैं आपको दिखाती हूँ यह देखिए यहाँ पर मैंने 21 फंदे तक इसको बना लिया है एक, दो, तीन, चार, पार, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चवदे, पंदरे, सोले, सत्रे, अठारे, उननिस, बीस, इक इस तरह से मैंने फंदे बढ़ा लिये हैं आप देखिए हम यहाँ इसे सारे फंदे क्लोज कर देंगे, दो काई करते हुए ऐसे, इस तरह से, तो मैं कर लेती हूं इनको फिर दिखाती हूं